नेटफ्लिक्स कौन चालू किया रे साला?
दिवाली पर इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस पर bhool Bhulaiyaa 3 और सिंघम अगेन रिलीज हुई है। एक नवंबर को दोनों फिल्में सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। आइए जानते हैं कौन सी फिल्म धुआंधार कलेक्शन कर रही है। Karthik Aryan की फिल्म bhool Bhulaiyaa 3 फीट सिनेमाघरों में रिलीज हो गई है। फिल्म को दर्शकों का पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिल रहा है। फिल्म में कार्तिक के साथ तृप्ति डिमरी, Madhuri Dixit और विद्या बालन मुख्य भूमिका में हैं। कार्तिक ने फिल्म में रूहबाबा का किरदार निभाया है। फिल्म का निर्देशन अनीस बज़मी ने किया है। फिल्म में रूहबाबा और मंजुलिका के बीच में कड़ी टक्कर दिखाई गई है। फिल्म को रिलीज हुए दो दिन हो गए हैं। फिल्म सिर्फ बॉक्स ऑफिस पर ही नहीं ग्लोबल में भी अच्छा बिजनेस कर रही है। रिपोर्ट के अनुसार bhool Bhulaiyaa 3 ने दो दिनों में 100 करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया है। फिल्म ने वर्ल्ड वाइड पहले दिन पचपन दशमलव तीन शून्य करोड़ की कमाई की। फिल्म ने कुल मिलाकर बॉक्स ऑफिस पर 107 करोड़ का बिजनेस किया है। वहीं bhool Bhulaiyaa 3 एक्टर के करियर की हाईएस्ट ओपनर फिल्म बनकर उभरी है। फिल्म ने पहले दिन छत्तीस छह करोड़ की कमाई की है। फिल्म की सक्सेस से कार्तिक बेहद खुश है। एक्टर ने कहा कि लोग मुझे और मेरी जर्नी को खुद से रिलेट कर पाते हैं। bhool Bhulaiyaa 3 के साथ बॉक्स ऑफिस पर अजय देवगन की सिंघम अगेन भी रिलीज हुई है। रोहित शेट्टी की कॉप यूनिवर्स को भी दर्शक बेहद पसंद कर रहे हैं। फिल्म ने वर्ल्ड वाइड 125 करोड़ का बिजनेस किया। कार्तिक और अनीस बज़मी ने साथ में दो फिल्मों में काम किया है। दोनों ने साथ में भूल भुलैया 2 में भी काम किया था। फिल्म में कार्तिक के साथ कियारा आडवाणी लीड रोल में थी। भूल भुलैया 2 भी बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर हिट हुई थी।